फिल्म में एक डायलाग है कि जब सच प्रदा होता है तब तक जूट दुनिया के एक चक्कर लगा लेता है कस्मीर के सच को छुपाने की दिरुमित करने की जो कोसिस हुई है एक नेरेटिव बना के गंदी राजनीती की तस्वीर भी देखी है लेकिन कस्मीर में जो अत्याचार हुए अन्याय हुए है कस्मीरी पंडितों के साथ हमारे बहन भाईयों के साथ उसकी दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलती मैं विवेग जी को इस बात के लिए धन्यवाद दूँगा कि सच को उन्होंने पुजागर किया है सच देश मैं जो लोग नहीं जानते थे वो भी जानेंगे और अब ये स्वभाग के हमारा के मोदी जी भारत के प्रदान मंत्री है कस्मीर से धारा 370 रहत गई है और कस्मीर की परिस्थितियां बदलती जा रही है लेकिन इस फिल्म में जो सच दिखाया गया है देखकर मन तकलीफ और दर्द से भर जाता है अपनी जन्म भूमी से मासारदा की भूमी से ग्यायन की उस पवित्र भूमी से अपने भाई और बहन अपने बेटा बेटी दे दखल कर दीगा और जैसे अट्याचार हुए है उनकी उपर सच में रोंग टे खड़े हो जागे